नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों CSC VLEs के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है, एक बहुत ही अच्छा अपडेट निकल कर आ रहा है। जैसे कि आप सभी को पता है कि अभी देश भर में चर्चे हैं अग्निपथ, अग्निवीर योजना को लेकर, और आपको इसके बारे में जानकारी भी होगी और जल्दी अग्निवीर योजना का जो रजिस्ट्रेशन है वो भी स्टार्ट किया जाने वाला है। तो दोस्तों, इस मौके पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट की जो स्कीम है agnipath yojana, अग्निवीर योजना, उसका जो रजिस्ट्रेशन है वो CSC के माध्यम से किया जाना है। तो अगर आप भी एक CSC VLE हैं तो यहाँ पर आपके लिए एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी जल्दी स्टार्ट की जाने वाली एक बहुत ही अच्छा अवसर है। जैसे कि आप सभी को पता है कि अग्निवीर योजना के माध्यम से काफी सारे युवाओं को इसका लाभ मिलने वाला है, काफी सारे युवाओं को इसका फायदा मिलने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पर इसका फायदा CSC VLEs को भी मिलने वाला है, क्योंकि इसका जो रजिस्ट्रेशन है वो CSC VLE के माध्यम से किया जाएगा, CSC के माध्यम से किया जाएगा। तो यहाँ पर हर CSC VLE के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। वो देश के जो युवा हैं उनका सहयोग भी कर सकते हैं, साथ ही साथ उनको उनके उनका रजिस्ट्रेशन करके अपनी अर्निंग भी कर सकते हैं। तो एक बहुत ही अच्छा अपडेट है। CSC CSC के अंदर एक बहुत ही बड़ी सर्विस है ये, क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जो स्कीम है इसका पूरा काम, इसका जो रजिस्ट्रेशन है वो CSC के माध्यम से किया जाएगा। तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट भी यहाँ पर CSC VLE को दिया जाएगा। तो एक अच्छा मौका है यहाँ पर CSC VLE के लिए। तो आप भी अगर एक CSC VLE हैं तो इसके लिए आप पहले से अपडेट रहें, पहले से अलर्ट रहें, सारी जानकारी इसके बारे में आपको, जिससे जैसे ही CSC से इसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट किया जाता है तो आप इसमें बढ़ चढ़कर अपना सहयोग प्रदान कर सकें और आप भी एक अच्छी खासी अर्निंग CSC के माध्यम से कर सकें। दोस्तों, यहाँ पर ट्वीट करके भी CSC के माध्यम से बताया गया है, CSC के जो सीईओ हैं दिनेश त्यागी जी, उन्होंने भी एक ट्वीट करके बताया हुआ है कि अग्निपथ स्कीम का जो रजिस्ट्रेशन है वो CSC के माध्यम से होना। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने, तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको ट्विटर अकाउंट ओपन करके दिखाया है, दिनेश त्यागी जी ने ट्वीट करके बताया हुआ है an opportunity for every CSC to help and support local youth. तो यहाँ पर आप CSC के माध्यम से लोकल यूथ को सपोर्ट कर सकते हैं और इसका जो रजिस्ट्रेशन है वो CSC के माध्यम से किया जाना है। ये जो सर्विस है अभी कमिंग सून है, मतलब जल्दी इसको स्टार्ट किया जाएगा, अभी स्टार्ट हुई नहीं है, बट जब भी ये स्टार्ट किया जाएगा तो इसका रजिस्ट्रेशन CSC के माध्यम से होना है और इसका फायदा आपको भी डेफिनेटली बहुत ज्यादा मिलेगा। आप युवा की हेल्प भी कर पाएंगे, अग्निवीर जो रजिस्ट्रेशन होना है उनका रजिस्ट्रेशन भी कर, साथ ही साथ CSC VLE एक अच्छी खासी अर्निंग भी इस योजना के माध्यम से कर पाएंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जैसे कि जैसे इसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट किया जाएगा तो मैंने आपको बोला आपको इसके बारे में सारी जानकारी होना चाहिए कि agnipath yojana kya hai, agniveer yojana kya hai. वैसे तो मैंने इस पर एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल भी दिया है, तो वहां से जाकर आप वो वीडियो वॉच कर सकते हैं और उसके बारे में जो भी जानकारी इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है मैंने वहां पर बताए हुए हैं, क्या है अग्निवीर योजना, क्या है agnipath yojana, तो योजना को वहां से आप जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, कुछ जरूरी तथ्य हैं जो कि इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि अग्निवीर योजना का जो रजिस्ट्रेशन है उस रजिस्ट्रेशन में पार्टिसिपेट करने के लिए एप्लीकेंट की जो आयु है वो साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल के बीच होना चाहिए। ये पहले का पॉइंट है। एक्चुअली यहाँ पर इसकी जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो भी 21 साल से बढ़ाकर 23 साल कर दी गई है। तो आप साढ़े सत्रह साल की उम्र से लेकर 23 साल तक का जो एप्लीकेंट है, जो रजिस्ट्रेशन आप इसमें कर सकते हैं, तो इसके लिए जो मिनिमम एज क्राइटेरिया है वो यहाँ पर इतना है। उसके अलावा इसका जो टाइम ड्यूरेशन है, यहाँ पर जो आप अग्निवीर का रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो इसका जो working time period, time duration जो है, सर्विस का जो टाइम ड्यूरेशन है वो चार साल का है। तो चार साल यहाँ पर जो एप्लीकेंट है वो इसके लिए सेलेक्ट किया जाएगा। उसके बाद चार साल बाद उसको वहां से रिटायर कर दिया जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर इसको जो इसकी सर्विस में सैलरी मिलनी है, इसका जो फर्स्ट ईयर का सैलरी पैकेज है वो 4.76 लाख मतलब चार लाख छिहत्तर हजार रुपए, और जो आखिरी वर्ष का यानी कि फोर्थ ईयर का जो यहाँ पर उसका पैकेज है वो छह लाख बानवे हजार रुपए रहेगा। तो इस तरह से यहाँ पर चार साल की जो उनकी सर्विस है उसमें उनको इतना सैलरी अमाउंट यहाँ पर दिया जाएगा। उसके अलावा जब उनका पोस्ट रिलीज होगा, जब वो वहां से रिटायर किए जाएंगे, तो उनको सेवानिधि पैकेज के तौर पर ग्यारह लाख इकहत्तर हजार रुपए की एक राशि अलग से दी जाएगी, जो कि बिल्कुल टैक्स फ्री रहेगी। तो यहाँ पर उनको आप ये सजेस्ट कर सकते हैं कि एक अच्छी खासी यहाँ पर सैलरी पैकेज भी आपको दिया जा रहा है, तो आप इसमें रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, इसमें पार्टिसिपेट आप। उसके अलावा दोस्तों इस योजना के माध्यम से जो भी एप्लीकेंट इसके लिए अप्लाई करता है और इसमें सेलेक्ट होता है और अपनी सर्विस देता है, देश की सेवा करता है, देश की सेना में भर्ती होकर, तो उसको एक 48 लाख रुपए का लाइफ इंश्योरेंस कवर मिलता है। मतलब उसको कुछ भी अगर हो जाता है, किसी भी तरह कोई दुर्घटना होती है, तो उसके फैमिली को यहाँ पर 48 लाख रुपए दिए जाएंगे। तो ये भी यहाँ पर आपको जानकारी होना चाहिए। और आप जो भी युवा आपके पास आते हैं, जो भी एप्लीकेंट आपके पास आते हैं, तो ये सारे पॉइंट्स आपको एक बार उनको बताने हैं, जिससे वो उसमें इस स्कीम में अपनी दिलचस्पी दिखा सकें और इसमें रजिस्ट्रेशन करा सकें। उसके अलावा दोस्तों जैसे ही उनका टाइम ड्यूरेशन कंप्लीट हो जाएगा, उनकी पोस्ट रिलीज हो जाएगी, उनको रिटायर कर दिया जाएगा, तो उनको यहाँ पर अग्निपथ एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, अग्निवीर स्किल सर्टिफिकेट दिया जाएगा, वो अग्निवीर कहलाएंगे। एक सर्टिफिकेट आपको उनको दिया जाएगा। इस सर्टिफिकेट के माध्यम से उनको आगे जो भी उनका कैरियर है, जो भी वो जॉब करना चाहते हैं, और इस सर्टिफिकेट के बहुत सारे उनको आगे फायदे भी दिए जाएंगे। कहीं पर वो जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो उनको आरक्षण दिया जाएगा। काफी आसानी से अगर कोई बिजनेस करना चाहते हैं तो उनको लोन दिया जाएगा, बहुत कम दरों पर यहाँ पर उनको लोन उपलब्ध कराया जाएगा। तो ये सारे यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि अग्निवीर योजना से जुड़े हुए हैं। तो ये सारे पॉइंट्स की जानकारी उनके साथ साथ आपको भी होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे एप्लीकेंट ऐसे आएंगे, बहुत सारे युवा ऐसे आएंगे जिनको उस स्कीम के बारे में जानकारी नहीं है, तो वो अप्लाई तभी करेंगे जब उनको इस बात की जानकारी होगी। तो ये CSC VLE का काम है कि उनको इस बारे में बताएं, इस योजना के बारे में उनको पूरी जानकारी दें, जिससे वो इस योजना से जुड़ सकें और इस योजना में अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकें। और भी काफी सारे पॉइंट्स हैं, तो मैंने उसके लिए अलग से वीडियो बनाया हुआ है, वीडियो जाकर आप देख सकते हैं, उसका लिंक आई बटन में डाल दिया है मैंने। और हाँ, जैसे ही इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट किए जाएंगे, जैसे ही CSC में इसकी सर्विस जोड़ी जाएगी, तो उसमें आप किस तरह से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं उस पर भी एक मैं सेपरेट वीडियो लेकर आऊंगा। उसमें जो भी इन्फॉर्मेशन रहेगी आगे या जो भी यहाँ पर अपडेट आता है उस पर भी मैं अलग से एक वीडियो लेकर आऊंगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। ये जो इन्फॉर्मेशन थी खास करके CSC VLEs के लिए थी, तो CSC VLEs के लिए एक बहुत ही अच्छा अपडेट था जिसके बारे में मैंने आज आपको बताया। I hope आपको ये अपडेट काफी पसंद आया होगा, ये जो सर्विस CSC की आपको काफी अच्छी लगी होगी।
अगर इन्फॉर्मेशन आपके काम आई हो, वीडियो आपको थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं और इसी तरह के आगे भी अपडेट देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस, कोई भी इस वीडियो में आगे लेकर आता हूं तो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिल सके।